नमस्कार साथियों, एक बार फिर मैं लद्दाख से आप सभी के लिए एक बहुत ही बेहतरीन वीडियो बना रहा हूँ। और ये वीडियो डेफिनेटली आपके काम आएगी। मुझे भी इसी तरीके की Study ने जो भी कुछ आज मैं हूँ, इसी तरीके की Study के कारण हूँ। आप आठ घंटे, दस घंटे कैसे पढ़ सकते हैं, बारह घंटे कैसे पढ़ सकते हैं, उसको डिस्ट्रीब्यूट करने का एक तरीका है। अगर वो डिस्ट्रीब्यूट करना आ गया तो समझ लो आप बहुत अच्छे से पढ़ाई कर पाओगे। तो मैं ज़्यादा समय नहीं लूँगा, आप लिखते चलना ये सारी चीज़ें, और इसकी पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम पे भी शेयर कर दूँगा जो मैंने लिखी है, लिख के बनाई है। सबसे पहले देखो, आप रात को पढ़ें या आप, मैंने कोई टाइम नहीं लिखा है इधर कि नौ बजे से दस बजे पढ़ें, ऐसे मैंने कोई टाइम नहीं लिखा है, क्योंकि हर किसी का अपना अलग अलग शेड्यूल होता है। किसी को कॉलेज होते हैं, किसी के कुछ होते हैं, किसी को कुछ होते हैं। तो मैं पहले लेता हूँ उन लोगों के लिए जो है आठ से दस घंटे फ्री हैं, लगातार फ्री हैं, तो उनके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले आप सुबह उठेंगे, मॉर्निंग अगर आप हैं, अगर आप रात को पढ़ने बैठते तो आप रात का लेके चलेंगे। तो आप सबसे पहले उठेंगे या रात को सोते हैं तो उससे पहले आप पढ़ रहे हैं, ठीक है, रात के टाइम। तो मॉर्निंग में सबसे पहले आप एक से डेढ़ घंटा या डेढ़ से दो घंटा, हाँ डेढ़ से दो घंटा लेके चलेंगे। डेढ़ से दो घंटा आप अपने हार्ड टॉपिक्स को देंगे। जितने भी आपके हार्ड टॉपिक्स हैं, बहुत ज़्यादा हार्ड हैं लगते हैं, उसको डेढ़ से दो घंटा देंगे। डेढ़ से दो घंटा आपने पढ़ाई करी, फिर पंद्रह मिनट का आप रेस्ट लेंगे। उस पंद्रह मिनट के रेस्ट में आप ब्रेकफास्ट भी कर सकते हैं या फिर आप चाय कॉफ़ी कुछ भी ले सकते हैं, गाने सुन सकते हैं, ठीक है, कुछ, लेकिन पीते रहे कुछ ना कुछ। नेक्स्ट पंद्रह मिनट के रेस्ट के बाद फिर डेढ़ से दो घंटे के आपको पढ़ाई करनी है। अब आपको सब्जेक्ट चेंज करना है, जो आप पढ़ रहे थे उसको नहीं पढ़ना, दूसरे सब्जेक्ट को पढ़ना है, वो भी हार्ड या सेमी हार्ड में ही आना चाहिए। और उसके साथ साथ में एमसीक्यू प्रैक्टिस भी करनी है आपको, मॉक भी लगा सकते हैं, ठीक है। अब डेढ़ से दो घंटा ये हो गया, तो आपके लगभग लगभग आपने पढ़ाई कर लिया तीन घंटा या फिर यूँ कह लीजिए चार घंटा, तीन से चार घंटा आपने पढ़ाई कर लिया है। अब आप लंच ब्रेक देंगे। लंच ब्रेक में आप हल्का खाएं, ज़्यादा ना खाएं, कार्बोहाइड्रेट्स लें, अच्छी बात है, लेकिन लंच ब्रेक आप 45 से लेके एक घंटा तक, 45 मिनट से एक घंटा तक आप लंच ब्रेक देंगे अपने आप को। और लंच के बाद में आप 10 से 15 मिनट का वॉक भी करेंगे, उससे थोड़ा सा अच्छा फील होगा आपको बाद में। अब इस ब्रेक के बाद अब आपका दोबारा से हार्ड टॉपिक्स पढ़ने का समय आ चुका है, क्योंकि अब आपकी बॉडी फिर से एनर्जाइज हो चुकी है, क्योंकि अभी आपने 15 मिनट का रेस्ट लिया है। तो आप डेढ़ से दो घंटा फिर से हार्ड टॉपिक्स को देंगे, उन टॉपिक्स को जो आपको बहुत ज़्यादा मुश्किल लगते हैं। अब उन टॉपिक्स को पढ़ने के बाद में साथ साथ में नोट्स भी बनाते चलेंगे। इन सब, ये सब आप नोट्स भी बनाते चलेंगे, इसमें इस चीज़ का थोड़ा सा खासा ध्यान रखना, नोट्स बनाना ज़रूरी है।
अब आपने नोट्स भी बना लिए सारा कुछ और पंद्रह मिनट का अब आप रेस्ट देंगे। तो अभी आपने तीन सेट लगा चुके हैं अभी, तीसरा सेट था ये अभी। पंद्रह मिनट का रेस्ट देंगे, इसमें मोटिवेशन सॉन्ग सुन सकते हैं, गाने सुन सकते हैं, या फिर आप किसी दोस्त से बात कर सकते हैं, सिर्फ़ पंद्रह मिनट, ये ध्यान रखना स्पेशली। उसके बाद में आप अगला चौथा चरण आपका चालू होगा, डेढ़ से दो घंटे की पढ़ाई करेंगे, उसमें कोई और सब्जेक्ट लेंगे, प्लस में इसमें आपको पी वाई क्यू एनालिसिस करने हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, उसके लिए मेरी वीडियोस रिकमेंड कर सकते हैं, उससे देख सकते हैं, या फिर आप आपको पीडीएफ मैंने शेयर कर रखी दुनिया भर की टेलीग्राम पे, वो देख सकते हैं। तो वो सारी चीज़ें आप देखने के बाद डेढ़ से दो घंटा आप इसमें देंगे, पी वाई क्यू प्लस आपका दूसरा कोई सब्जेक्ट। अब आप पंद्रह मिनट का फिर से रेस्ट लेंगे, इसमें आप चाय, कॉफ़ी, जूस कुछ भी पी सकते हैं। अब पंद्रह मिनट का रेस्ट देने के बाद आप डेढ़ से दो घंटा भी आपका पांचवा चलेगा, पांचवा स्टेप, ठीक है, पांचवा स्टेप पढ़ाई का। तो इसमें आप क्या कर सकते हैं, डेढ़ से दो घंटा इसमें आप वीडियोस देखेंगे। आप सुबह उठते ही वीडियोस मत देखो, सुबह उठते ही वीडियोस मत देखो, इसमें आप वीडियोस देखेंगे और वीडियोस देख रहे हैं, अगर आप सुबह उठते ही वीडियोस देख रहे हैं तो वीडियोस से नोट्स बनाओ, क्योंकि वीडियोस आपको पैसिवली, एक्टिवली मोटिवेट नहीं करती, एक्टिवली पढ़ाई नहीं करवाती, पैसिवली पढ़ाई कराती है। आपको लगता है कि आप पढ़ रहे हैं, चाहे मैं खुद वीडियो बनाता हूँ, लेकिन ये बात हकीकत है, मैं झूठ बोलता नहीं। आप जब वीडियो देखते हैं तो आपको लगता है हाँ ये तो मुझे आता है, हाँ ये भी आता है, अच्छा इसका आंसर तो मैंने पहले ही सोच लिया था ये होगा। आपका दिमाग पैसिवली काम करता है, एक्टिवली काम नहीं करता है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखें। पांचवें चरण में आप वीडियोस को रखें, पांचवें चरण में वीडियोस को रखें, वीडियोस देखें, साथ साथ नोट्स बनाएं, वीडियोस देखें, नोट्स बनाएं, वीडियोस देखें, नोट्स बनाएं। अब आपको पंद्रह मिनट का फिर से रेस्ट लेना है। पंद्रह मिनट का रेस्ट लेने के बाद में आप अब छठे चरण की तरफ पहुंच जाएंगे। तो डेढ़ से दो घंटे आप छठे चरण में, अब आप क्या करेंगे सिक्स चरण में, इसमें आप कंप्लीट नोट्स बनाएंगे। जितना आपने पूरे दिन पढ़ा है उसका नोट्स बनाएंगे कंप्लीट, और नोट्स जो नहीं बने हैं वो नोट्स बनाएंगे, और अगर बन गए हैं तो उसका रिवीजन करेंगे, कंप्लीट रिवीजन करते चलेंगे पूरे दिन। तो ये आपके छः छः स्टेप्स, अगर आप डेढ़ डेढ़ घंटा पढ़ते हैं तो आप लगभग लगभग तीन तीन छः और तीन नौ घंटा पढ़ लेंगे, अगर डेढ़ घंटा पढ़ेंगे ये छः चरण। और अगर दो दो घंटा पढ़ते हैं तो छः दूनी बारह घंटे आप पढ़ लेंगे। तो मैंने कम से कम भी रखोगे, एक एक घंटा भी रखोगे, डेढ़ डेढ़ घंटा भी रखोगे, तब भी आप सात से आठ घंटे की पढ़ाई आराम से कर सकते हैं, डेढ़ घंटा पढ़ के भी। लेकिन दो घंटा पढ़ेंगे तो आप बारह घंटे पढ़ सकते हैं। तो ये तो रहे आपके डिस्ट्रीब्यूशन टाइम। अब इसमें कुछ और एक्स्ट्रा Tips मैं आपको देना चाहूँगा जो आप कर सकते हैं। देखो, हमेशा पानी पीते रहें, पानी की बोतल साइड में रखें, पानी पीते रहें। उसके बाद में चॉकलेट्स, कॉफ़ी, चाय, इन सब का सेवन कर लें, जूस, ये सब इनका सेवन पंद्रह पंद्रह मिनट के रेस्ट में करते रहें। डिस्ट्रैक्शंस को अवॉइड करें। उसके लिए आप देखो फ्लाइट मोड पे लगा सकते हैं अपना फ़ोन।
स्पेशली यही कर सकते हैं। आपका फ्लिपकार्ट, अमेज़ॉन, इन सबको डिलीट मार दो, इन सब की कोई ज़रूरत नहीं है अभी आपकी। जब आपको ज़रूरत हो तुरंत इंस्टॉल कर लो, क्योंकि इनसे भी बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्शन मिलता है। उसके बाद में आप नेक्स्ट करेंगे लिमिटेड Study मटेरियल। आप बहुत ज़्यादा Study मटेरियल, ये भी पढ़ लूँ वो भी पढ़ लूँ, ये किताब वो किताब, सौ किताबें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। एक से दो किताब ले लें, एन सी ई आर टी उठा लें, उसको पढ़ना चालू करें। उसके बाद में आप वीडियोस देख रहे हैं तो मेरी वीडियो देख रहे हैं, किसी और की वीडियो देख रहे हैं तो उसको रिकमेंड करें, पूरी प्लेलिस्ट देखें अच्छे से। उसके बाद में मैराथन्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैराथन्स देखें, मेरी बारह-बारह घंटे की मैराथन्स अवेलेबल हैं, वो देखें, उसके नोट्स बनाएं। स्पेशली नोट्स बनाएंगे तभी आपका फ़ायदा होगा, खाली देखने से कुछ नहीं होगा। स्टे ऑर्गेनाइज, अपने जहाँ पे भी पढ़ रहे हैं, जहाँ पर भी आप या तो लाइब्रेरी में या जहाँ मर्जी पढ़ाई कर रहे हैं, तो उसको ऑर्गेनाइज वे में रखें। ऐसा नहीं कि सारी चीज़ें बिखरी पड़ी हैं इधर उधर सारी चीज़ें हैं। आप पहले अच्छे से ऑर्गेनाइज कर लें, दस से पंद्रह मिनट या आधा घंटा अपनी ऑर्गेनाइजेशन को दें अच्छे से। पेन यहाँ आपको उठने की ज़रूरत ना पड़े बीच में, उठे तभी जब पंद्रह मिनट का रेस्ट हो, ये चीज़ है। और क्वाइट एनवायरनमेंट जो कि आपकी पढ़ाई के लिए आपको रखना है, तो बिल्कुल शांत वातावरण आपको बनाए रखना है। ऐसा नहीं कि कहीं पे भी शोर मच रहा है और आप पढ़ रहे हैं। बिल्कुल आप या तो लाइब्रेरी ज्वाइन कर लें या फिर मतलब बार बार आपको आके डिस्ट्रैक्ट ना करे, कोई भी डिस्टर्ब ना करे। मेरे घर में कभी मुझे कोई डिस्टर्ब नहीं करता जब मैं पढ़ता हूँ, मैं बोल देता हूँ सीधा, मुझे कोई छेड़ना नहीं। तो आप भी ये बात बोल सकते हैं, मुझे कोई छेड़ो मत, आपके घर के काम है वो पहले निपटा लो या पंद्रह मिनट के रेस्ट में या फिर बाद में निपटा लो, लेकिन बीच में डिस्टर्ब ना करो अपने आप को, ठीक है। तो ये कुछ Tips हैं, इनको फॉलो करके डेफिनेटली आप अपनी पढ़ाई में चार चांद लगा सकते हैं। कैसी लगी वीडियो ये भी बता देना कमेंट करके, अगली वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए वो भी बता देना। जय हिंद, जय भारत, Physical Education जिंदाबाद। आठ मिनट की वीडियो हो गई, आठ घंटे की पढ़ाई के लिए। Take care.